हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं mesh rashi के जातक सितंबर के महीने में क्या विशेष उपाय करें। दूसरी बात, इस अंक में जो हम उपाय बताने जा रहे हैं सितंबर महीने के, वो कौन-कौन कर सकता है वो भी जान लें। जिन जातकों का मेष लगन है या mesh rashi है या पुकारते नाम से आपकी mesh rashi बनती है तो आप ये उपाय कर सकते हो। अब देखो, हमें अपनी राशि से संबंधित उपाय रोज-रोज करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि प्रतिदिन ग्रह चेंज नहीं होते हैं और जब ग्रह बदलते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे जीवन के ऊपर किसी के ऊपर शुभ प्रभाव, किसी के ऊपर अशुभ प्रभाव कहीं ना कहीं आता ही है। आइए इस महीने ग्रहों का क्या मूवमेंट रहेगा वो भी आप जान लें। सूर्य 17 सितंबर को एक बजकर के तेरह मिनट से कन्या राशि में चले जाएंगे। मंगल 6 सितंबर से मंगल भी कन्या राशि में, बुध 22 सितंबर से तुला राशि में, गुरु 14 सितंबर से मकर में चले जाएंगे और करीब 20 नवंबर के आसपास तक के लिए। शुक्र 6 सितंबर से रात्रि के बारह बजकर के पचास मिनट के आसपास से अपनी राशि तुला में चले जाएंगे करीब 2 अक्टूबर तक के लिए। शनि का इस महीने कोई राशि परिवर्तन नहीं है। राहु और केतु का भी इस महीने कोई राशि परिवर्तन नहीं है। अब जो ये ग्रह बदलेंगे उसका हमारी राशि में इफेक्ट जरूर आएगा। ईश्वर करे ये इफेक्ट सभी के लिए अच्छा हो, इनका प्रभाव, और उसको और अच्छा बनाने के लिए हम कुछ विशेष उपाय mesh rashi के जातकों के लिए बता रहे हैं।
हर महीने कुछ ऐसी तारीखें भी होती हैं जिन तारीखों में हमें थोड़ा सावधानी से काम लेना चाहिए। आइए आप वो तारीखें भी नोट कर लें। तीन सितंबर, पाँच सितंबर, बारह, तेरह, इक्कीस और बाईस सितंबर। इस महीने थोड़ा आपके अंदर चिड़चिड़ापन बढ़ सकता है, यानी कि क्रोध की मात्रा इस महीने आपके अंदर बढ़ सकती है। कुछ नई योजनाएं इस माह आपके लिए अच्छा स्वागत करेंगी। नेत्र कष्ट इस महीने उत्पन्न हो सकता है, थोड़ा सावधान रहें। दूसरी बात, कहीं ना कहीं यात्रा से भी आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होने का अवसर मिल सकता है। अब देखिएगा, जीवन में कब क्या हो ईश्वर से ज़्यादा कोई नहीं जानता। तो आइए हम कुछ ईश्वरीय उपाय करें जिससे mesh rashi के जातकों को इस महीने में सितंबर में अच्छे लाभ की प्राप्ति हो। क्या करना होगा? आपकी राशि मेष है, आपकी राशि के स्वामी मंगल है। मंगलवार की सुबह आप किसी मंदिर में जाएं, कोई ऋतु फल ले जाएं, यानी कि कोई ताज़ा मौसम का फल ले जाएं और साथ में देसी घी का दीप ले जाएं। जाकर के जो शिवालय होता है वहाँ ऋतु फल अर्पण करें, देसी घी का दीप अर्पण करें और तांबे के पात्र से, मंगल की जो धातु है वो तांबा होती है, तांबे के पात्र से शिव परिवार को जल से स्नान कराएं। ऐसा आप दो या तीन मंगलवार करें। ये कराने के उपरांत आप उस मंदिर में, हर मंदिर में करीब करीब हनुमान जी की भी मूर्ति होती है। हनुमान जी के बाएं पांव का, यदि आप अनमैरिड हैं तो बाएं पांव का तिलक लगाएं। पुरुष मैरिड हो या अनमैरिड हो, कोई भी हो, उनके लेफ्ट पांव का तिलक मस्तक पे लगाएं। महिलाएं मस्तक पे तिलक ना लगाएं। महिलाएं सिर्फ हनुमान जी को प्रणाम करें और यदि एक दीप एक्स्ट्रा और ले जाएं तो वो दीप और एक फल फिर हनुमान जी को भी आप अर्पण करें। आप ऐसा दो या तीन मंगलवार करिए, आपकी राशि के ऊपर अति उत्तम प्रभाव आएगा। दूसरी बात, दो या तीन मंगलवार कुटा हुआ गुड़ और कुटा हुआ गेहूं, जैसे दड़दड़ा सा हम कूट लेते हैं, या यूं कह लें आप गेहूं को उबाल लें, बॉयल कर लें, दलिया ले लें, सबसे बढ़िया है। तकरीबन एक किलो दलिया अच्छे से पानी में उबाल लें और जब वो उबल करके उसको पानी से निकाल लें, छान लें। जब हल्का हल्का वो सूख जाए तो उसमें हाथ से गुड़ थोड़ा थोड़ा तोड़ के मिक्स कर लें और उसके कुछ लड्डू से बना लें। तकरीबन नौ लड्डू बनने चाहिए और नौ लड्डू बना करके दो या तीन मंगलवार आप गाय को खिलाएं। कुछ लोग चोकर के भी लड्डू बना लेते हैं। अगर आप गेहूं वगैरह नहीं उबाल सकते हैं तो फिर आटे की जो छानस होती है उसका चोकर होता है, हल्का सा पानी का हाथ लगा करके या दूध का हाथ लगा करके उसके नौ लड्डू बना लें। एक डेढ़ किलो चोकर ले आए, उसमें आराम से बन जाएंगे। चलती फिरती जो गायें होती हैं, गौ माता होती है, उन्हें खिला सकते हैं या गौशाला में जा कर के दो या तीन मंगलवार मन ही मन ओम मंगलाय नमः बोल करके खिलाइए, बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। बहुत लोग ऐसे भी हैं जिनके आसपास कोई गौशाला नहीं है, गायें नहीं दिखती हैं, मिलती हैं, तो संध्या के समय अपने ही घर में बैठ कर के एक बार आप हनुमान अष्टक का पाठ करें, बहुत प्यार से करें। हनुमान जी के सामने बैठ कर के हनुमान अष्टक का पाठ करने के बाद फिर बजरंग बाण पढ़ें। दो चीज़ें इस बार mesh rashi के जातक ये ज़रूर पढ़ें। हर मंगलवार भी पढ़ सकते हैं, पूरे सितंबर के चार चार मंगल आपको मिलेंगे, वो पढ़ सकते हैं। और साथ में लाल फल या लाल मिठाई आप मंगलवार के दिन बांट भी सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग पाठ नहीं करते हैं या ऐसे स्थान पर रहते हैं पाठ करना संभव नहीं होता है। तो जैसे सेब है और कोई लाल ऐसा मिष्ठान है, मिठाई है, तो उसे आप कहीं भी बांट भी सकते हैं। लाल रंग का रुमाल अपनी पॉकेट में रख सकते हैं, लाल रंग का तिलक मस्तक पे लगा सकते हैं। आप इन उपायों में से जो भी आपको अच्छा लगे वो ज़रूर करिएगा। लेकिन मैंने पहले जो दो उपाय बताए हैं, शिव परिवार को स्नान कराना, धूप दीप करना और फिर हनुमान जी के पाँव का तिलक करना, फल चढ़ाना, दीप लगाना और गाय के लिए चोकर के या दलिया के लड्डू बना करके गाय को नौ लड्डू खिलाना, दो चार पांच गाय को। यदि ये आप करते हैं, बहुत ही अच्छा असर आपको अपने ग्रह में, अपनी राशि में, अपने जीवन में आपको देखने को मिलेगा।
हमने mesh rashi से लेकर के मीन राशि के सभी उपाय बता दिए हैं। आपकी के घर में हो सकता है किसी की कोई और कोई राशि हो तो वो भी अपनी राशि सुन करके अपनी राशि से संबंधित उपाय अवश्य करें। दूसरी बात, आपके घर में क्योंकि जैसे कि आपकी राशि के स्वामी मंगल हैं, मंगल यंत्र तांबे का हो, मंगल वीसा यंत्र हो, तो वो धारण करना भी आपके लिए अच्छा रहता है। नौ मुखी का रुद्राक्ष तीन पहनना, नौ पहनना, वो भी आप लोगों के लिए बहुत श्रेष्ठ रहता है। और नौ मुखी का रुद्राक्ष जो है वो जीवन पर्यंत भी आप पहन सकते हैं। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
गुरु जी से मैं तब से जुड़ा हूँ जब जब से वो एक चैनल आती थी पी सेवन, उसके उसी से मैं जुड़ा हुआ था। और गुरुदेव से हमारी जब मुलाकात हुई तो मैं आश्चर्यचकित रह गया। जब उन्होंने हमसे बताया कि आपके साथ ऐसे ऐसे हुई तो मैं इतना आश्चर्य हो गया कि इन्हें कैसे मालूम, और इतना बढ़िया इन्होंने बताया इन्होंने, जिसके वजह से मैं आज तक उनसे प्रभावित हूँ। और इनका बताने का शैली वगैरह इतनी बढ़िया है जो हम अपने क्लास के टीचर से भी उतना बढ़िया नहीं समझ पाते थे। ये हमें बहुत पसंद आई। और दूसरी बात कि इनके साथ जितने भी मैं जुड़ा, जब से जुड़ा रहा, जो भी समस्या आई, मैं बहुत ही अच्छा तरह से मेरे सॉल्व होते चले गए और आज तक हमारे मैं उनके आशीर्वाद से मैं बहुत सुखी हूँ।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।